फिफ्थ एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल फिफ्थ, मंगल ग्रह के फोबोस तथा डेलमोस नामक दो चंद्रमा है। यदि फोबोस का आवर्तकाल सात घंटे उनचालीस मिनट, कक्षीय त्रिज्या nine point four into ten the power three kilometre, ten the power three kilometre, तो मंगल का द्रव्यमान प्रकलित कीजिए। यह मानते हुए कि पृथ्वी तथा मंगल सूर्य के परितः वर्तीय कक्षाओं में परिक्रमण कर रहे हैं। मंगल की कक्षा की त्रिज्या पृथ्वी की कक्षा की त्रिज्या की 1.52 गुनी है, तो मंगल ग्रह मंगल वर्ष की अवधि वर्षों में क्या होगी? हमें जो क्वेश्चन में दे रखा है उन्हीं राशियों का प्रयोग करते हुए हम फाइंड आउट करेंगे मंगल ग्रह का द्रव्यमान। यहां से आप देखिए, मैं एक डायग्राम के जरिए आप लोगों को समझा रहा हूं। ये जैसे हमारे पास में सूर्य है और इस सूर्य के चारों ओर इस वर्ताकार कक्षा में मंगल ग्रह चक्कर लगा रहा है। ये सूर्य है। देखिए दोस्तों, इस मंगल ग्रह के चारों ओर, मंगल ग्रह के चारों ओर कोई जो उपग्रह है वो भी चक्कर लगा रहा है। दो उपग्रह हैं और उस उपग्रह का आवर्तकाल मंगल का उपग्रह है, मंगल ग्रह के उपग्रह का आवर्तकाल, मंगल ग्रह के उपग्रह का जो आवर्तकाल है वो हमारे पास में है कैपिटल टी, और उस कैपिटल टी का मान हमें दे रखा है सात घंटे उनचालीस मिनट, सात घंटे और उनचालीस मिनट। जैसे इसको आप पृथ्वी समझते हैं, जब आप इसको पृथ्वी समझते हैं तो उसके लिए जो आवर्तकाल का फॉर्मूला होता है टी स्क्वायर बराबर होता है फोर पाई स्क्वायर are का क्यूब बट्टे में कैपिटल जी और यहाँ पर कैपिटल एम। और यदि आप इसको पृथ्वी समझें, इसको आप चंद्रमा समझें या कोई उपग्रह समझें तो भी इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। सूर्य के स्थान पर पृथ्वी लीजिए और पृथ्वी के स्थान पर जब आप चंद्रमा लीजिए। यहां पर हम पृथ्वी के स्थान पर ले रहे हैं मंगल ग्रह, ये तो है मंगल ग्रह और ये मंगल ग्रह का कोई उपग्रह है फोबोस। केवल पिंड बदले हैं, सूत्र वही का वही रहेगा। तो हमें इस टी का मान दे रखा है, इस कैपिटल आर का मान भी हमें दे रखा है 9.4 point four into ten the power three kilometre.
कैपिटल एम का मान हमें ज्ञात करना है, तो यहाँ से देखिए capital M is equal to आ गया है four pi square R cube upon capital G T square. इन सब की वैल्यू पुट कर दीजिए तो capital M is equal to क्या निकल कर आ जाएगा, फोर पाई का square it means three point one four का होल स्क्वायर इंटू are की जो वैल्यू है वो हमें दे रखी है nine point four, nine point four into ten the power kilometre में दे रखी है सिक्स मीटर कर देता हूँ मैं, तो इसका क्यूब है। तो यहाँ से आप देखेंगे कैपिटल जी की वैल्यू हम जानते हैं six point six seven into ten the power minus eleven. Capital T हमें दे रखा है सात घंटे, तो सात और घंटे का मतलब हो गया है ये आ गया है सेकंड में, फिर प्लस में उनचालीस इंटू साठ और इसका भी स्क्वायर। तो ये हमने सेकंड में इसको समय को कन्वर्ट कर दिया। जब इसे हम कैलकुलेट करेंगे तो हमें मिलेगा six point four eight into ten the power twenty three kilogram. तो ये हमें इसका आंसर मिलने वाला है कैलकुलेशन के पश्चात। इसके सेकंड पार्ट में हमें ये पूछा है कि यह मानते हुए कि ग्रह कि पृथ्वी और सूर्य, पृथ्वी और मंगल सूर्य के प्रत्ययवर्ती कक्षा में चक्कर लगा रहे हैं, तो मंगल की कक्षा की त्रिज्या पृथ्वी की कक्षा की 1.52 गुणी है, तो मंगल ग्रह पूरा एक चक्कर कितने, अब की बार हम ले रहे हैं यहाँ पर तो सूर्य और यहाँ पर ले रहे हैं मंगल ग्रह, मंगल ग्रह। तो इन इस डायग्रामों को आपको अच्छे से समझना है, तभी ये सारे क्वेश्चन हैं वो अच्छे से क्लियर हो पाएंगे। देखिए हम ये जानते हैं बी पार्ट में है कि आवर्तकाल का वर्ग है वो त्रिज्या के क्यूब के समानुपाती होता है। तो यहाँ पर मंगल ग्रह का जो आवर्तकाल है टी एम से पुट कर दूं, वो समानुपाती है मंगल ग्रह की कक्षीय त्रिज्या के। मंगल ग्रह ये मार्स के लिए हमने एम लगा दिया। पृथ्वी का जो आवर्तकाल है वो पृथ्वी की कक्षीय त्रिज्या के क्यूब के समानुपाती होता है। यहाँ पर ये हमने पृथ्वी के लिए ई लगा दिया और इन दोनों से हम क्या पुट कर सकते हैं, यहाँ से देखिए टी एम का स्क्वायर अपॉन टी ई का स्क्वायर बराबर पुट कर सकते हैं आर एम का क्यूब अपॉन आर ई का क्यूब। इसे हम इस तरीके से पुट कर देंगे T M square equal to R M का क्यूब बटे में आर ई का क्यूब इंटू में टी ई का स्क्वायर। सबकी वैल्यू पुट कर दीजिए तो सबकी वैल्यू यहाँ से हम पुट कर देते हैं। तो टी एम का स्क्वायर बराबर आर एम, ये आर एम है पृथ्वी की मंगल ग्रह की कक्षीय त्रिज्या, और हमें क्वेश्चन में बता रखी है कि आर एम का जो मान है वो पृथ्वी वाली जो रेडियस है उसका 1.52 गुणा है। तो यहाँ पर इसको हम 1.52 आर ई पुट कर देंगे, अपॉन में आर ई है ही, ये क्यूब में है। टी ई, टी ई का मान है हमें क्वेश्चन में, अभी हम टी ई को भी पुट कर देंगे। तो यहाँ से देखिए टी एम इक्वल टू हमें आर ई से आर ई कैंसिल हो गया, one point five two into one point five two into one point five two इसका रूट हो जाएगा, और इसमें यहाँ पर टी ई का भी रूट हो जाएगा, स्क्वायर का रूट होगा तो टी ई आ जाएगा। देखिए इसका जब अंडरूट हम करेंगे तो हमें क्या मिलने वाला है, इसका अंडरूट में इन दोनों का अंडरूट तो हो गया 1.52, एक 1.52 रह गया। यहाँ से टी ई दिनों की यदि संख्या में लिखें तो पृथ्वी का जो आवर्तकाल होता है वो 365 दिन का होता है। जब इसकी हम कैलकुलेशन करेंगे तो छह सौ चौरासी दिन प्राप्त होंगे। तो जो पांचवें एग्जाम्पल है उसका जो सेकंड पार्ट है कि जो मंगल ग्रह है वो सूर्य के चारों ओर कितने दिनों में चक्कर लगा लेता है, तो उसकी कैलकुलेशन आएगी छह सौ चौरासी दिन। इसे भी आप अच्छे से समझ लेंगे। इस फॉर्मूले का प्रयोग करते हुए हमने फाइंड आउट किया है। ये हमने केपलर के तीसरे नियम से अनुपात निकालकर इसको हमने पुट कर दिया और उसी फॉर्मूले से हमने मंगल ग्रह का जो मंगल वर्ष होता है, अर्थात एक पूरा चक्कर लगाने में लगा समय, तो वो पृथ्वी के एक वर्ष की तुलना में बड़ा होता है। पृथ्वी का जो पूरा कक्षीय, पूरा एक कक्षा में चक्कर है या जो परिक्रमण काल है वो एक वर्ष में होता है, और एक वर्ष में ये जो हमने समय टी ई बराबर टी ई बराबर एक वर्ष होता है और एक वर्ष का मान है 365 दिन। तो यहाँ पर दिनों में आएगा। यदि आप इसमें यहाँ पर सेकंड पुट कर देते हैं, क्योंकि एक दिन में सेकंड होते हैं छियासी हज़ार चार सौ सेकंड और दिन, तो ये सेकंड में इसका आंसर आ जाता। यदि आप टी की वैल्यू ये पुट करते तो सेकंड में इसका आंसर आ जाता। तो यहाँ पर हमने इसको दिनों में पुट किया तो आंसर भी दिनों में आएगा। तो ये था फिफ्थ एग्जाम्पल।